Hello students, V K C I computer education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस चैनल पर आपको all computer fundamentals, triple C, M S Word, M S Excel, PowerPoint, internet, Corel Draw, Photoshop, tally prime आदि इन सभी टॉपिक पर one by one V K C I computer education पर आप सभी को क्लासेस मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों को शेयर करें। तो अब चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आज का video how to use of G S T in tally prime, tally prime में gst का यूज हम कैसे करते हैं, कैसे करेंगे। स्टूडेंट्स, यह वीडियो बनाने का मतलब यह है कि जब हम sales invoice, purchase invoice with G S T जब हम क्रिएट करते हैं, जब हम बनाते हैं, तो वहां पर gst की आपको क्लियर इंफॉर्मेशन मालूम होना चाहिए, जिससे कि जब आप आप सेल्स की एंट्री करें या परचेस की एंट्री करें, जब आप इनवॉइस इनवॉइस बनाते हैं तो वहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो इसलिए gst की gst का रूल्स क्या है, gst क्या होता है, gst कब कटता है, कैसे कटता है, तो वो कुछ मैनुअल है। तो चलिए देखते हैं और समझते हैं। तो स्टूडेंट चलिए, जैसे कि आप देख रहे हैं what is G S T. G S T का मतलब है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, मतलब सामान और सर्विस पर लगने वाला टैक्स। गुड्स, कार जैसे कार, टीवी, ब्रेड, कपड़े आदि। सर्विसेज मतलब मोबाइल नेटवर्क, बैंकिंग, हवाई यात्रा, मूवीज आदि। ये gst मीन्स इसका जो फुल फॉर्म है आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स, मतलब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ये गुड्स और सर्विस पर लगने वाला टैक्स है। यहाँ कुछ एग्जाम्पल दिए गए जो आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद अगर हम आगे थोड़ा डिटेल में देखें तो यहाँ पर the four types of G S T in India are, जैसे कि S G S T means state goods and service tax, C G S T central goods and service tax, I G S T integrated goods and service tax, U T G S T union territory goods and service tax. कहीं कहीं you G S T भी लिखा होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। U T G S T union territory goods and service tax, ये जो हमारे यूनियन टेरिटरी जो हमारी स्टेट्स हैं, जो केंद्र शासित हैं, वहां पर ये लगता है। तो इसका मैं आपको अलग से इसके बाद में इसका अलग से वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी यहाँ पर हम जो हमारे main S G S T, C G S T और I G S T इनको हम डिटेल से समझते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं।
तो स्टूडेंट, इससे पहले हम कुछ स्लैब्स की बात करते हैं कि जो gst है वो आपका जीरो परसेंट, पाँच परसेंट और बारह परसेंट, अठारह और अट्ठाईस परसेंट, ये कुछ स्लैब्स बनाए गए हैं जो गुड्स या कुछ सर्विस हैं, जिस कुछ ऐसे गुड्स या सर्विस हैं जीरो परसेंट है gst, मतलब कोई टैक्स नहीं देना पड़ता है। कुछ पाँच परसेंट है, कुछ बारह परसेंट है, कुछ अठारह परसेंट है, कुछ अट्ठाईस परसेंट है। तो ये पांच स्लैब आपके हैं, जीरो, पाँच, बारह, अठारह और अट्ठाईस परसेंट। तो चलिए आगे और डिटेल में समझते हैं। gst, जैसे कि अभी आपको बताया है ऊपर कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये goods and service tax two type से ये टैक्स करता है। जैसे कि आप देख रहे हैं इंटर स्टेट और दूसरा दे रखा है इंट्रा स्टेट। इंटर स्टेट का मीन्स होता है U P to other state. Means जैसे मान लीजिए अगर हम यूपी में कोई भी बिजनेस अपना कर रहे हैं, कोई भी गुड्स सेल परचेज कर रहे हैं यूपी में, लेकिन यहाँ पर यूपी टू अदर स्टेट है, मतलब अगर हम यूपी में अपना बिजनेस कर रहे हैं और अदर स्टेट से कुछ हम परचेस हमने किया, अदर स्टेट जैसे मान लीजिए आपका एमपी हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, वहां जाकर हमने कुछ परचेस किया तो हमें आईजीएसटी देना पड़ेगा। और इंटर स्टेट का मीन्स होता है राज्य के अंदर, और जो आपका इंटर स्टेट है वो राज्य के बाहर, मतलब यूपी यानी कोई भी स्टेट हो सकता है। तो ये मतलब अलग अलग एक स्टेट से दूसरे स्टेट, और ये स्टेट टू स्टेट, मतलब जैसे अभी हम यूपी में रहने वाले हैं और यूपी टू यूपी, मतलब अगर हम कोई बिजनेस अपना कर रहे हैं, जैसे कि यूपी से ही कोई माल हम परचेज कर रहे हैं, यूपी हम सेल कर रहे हैं, तो वहां पर हमें दो टैक्स देना पड़ेगा, एक cgst एक sgst. cgst मतलब जो central goods and service tax है और state goods and service tax है। तो अगर यूपी टू यूपी अगर हम कोई भी चीज हमने जैसे ग्रेटर नोएडा से हमने परचेज किया और हमने यहाँ पर आ, मतलब सेल किया, तो यहाँ पर हमें cgst और sgst दो ये हमें gst देना पड़ेगा। तो स्टूडेंट ये तो आप इसे सही से लर्न कर लीजिएगा। एक बार मैं फिर समझा रहा हूँ, जो आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स है वो दो टाइप से काटता है। एक तो इंटर स्टेट, जो जैसे मान लीजिए अगर हम यूपी रहने वाले हैं और बाहर से कोई भी चीज हम परचेज करते हैं तो आईजीएसटी आपको देना पड़ेगा। इंटर स्टेट मतलब राज्य के अंदर, अगर आप उसी जिस राज्य में आप रह रहे हैं, जैसे यूपी टू यूपी यहाँ एग्जाम्पल दिया गया है, तो वहीं से आप परचेज कर रहे हैं, वहीं से आप परचेज कर रहे हैं और वहीं से सेल कर रहे हैं, तो आपको cgst और sgst आपका कटेगा।
अब चलिए इसे आगे एग्जाम्पल से समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं कि ग्रेटर नोएडा में कंप्यूटर सेंटर अलीगढ़ में राज कंप्यूटर को एक लाख रुपए में पांच कंप्यूटर सेट बेचे गए, जो कि gst अप्लाई की गई है अठारह परसेंट। तो यहाँ पर देखिएगा दोनों आप देख रहे होंगे ग्रेटर नोएडा और अलीगढ़ दोनों यूपी टू यूपी है, मतलब निश्चित है रूल्स के अकॉर्डिंग इसमें दो चीजें आपकी कटेंगी, एक cgst कटेगा, एक sgst कटेगा। तो यहाँ पर देखिए कंप्यूटर सेट है जो बेचा गया है और एक लाख रुपए का, तो cgst नाइन परसेंट नौ हजार रुपए हो गया, sgst नाइन परसेंट नौ हजार रुपए हो गया। मतलब एक लाख का आपने खरीदा है और ये gst लगा के, मतलब cgst sgst दोनों लगा के टोटल जो आपको देना पड़ेगा वो एक लाख अठारह हजार रुपए टोटल देना पड़ेगा। इसके बाद स्टूडेंट हम बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल। यहाँ पर देखिएगा एग्जाम्पल वो है, सिर्फ यहाँ पर एमपी यानी मध्य प्रदेश स्टेट चेंज कर दिया। तो जब स्टेट चेंज कर दिया है तो अठारह परसेंट मतलब हमें देखिए igst कटेगा, integrated goods and service tax eighteen percent कटेगा, टोटल में उतना ही देना है। तो यहाँ पर देखिए स्टेट चेंज हुआ है, यहाँ ग्रेटर नोएडा है और जो ये देखिएगा एमपी है, तो स्टेट चेंज यहाँ किया है, क्वेश्चन वही है, तो यहाँ पर igst अठारह परसेंट आपका ये कटेगा। और थोड़ा डिटेल में इसे सही से समझते हैं तो चलिए और एक तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिएगा राज प्रयागराज, देखिए क्या अच्छा नाम, मतलब एक राज प्रयागराज यानी उत्तर प्रदेश का रहने वाला है, उसने कानपुर यानी उत्तर प्रदेश में ही है, उत्तर प्रदेश में किसी थोक की दुकान से एक लाख रुपए का माल खरीदा। मान लीजिए इस पर बारह परसेंट gst लगता है जो कि होता है बारह हजार रुपए। चूंकि उसका सौदा उत्तर प्रदेश में खरीदा जा रहा है और उत्तर प्रदेश में ही बेचा जा रहा है, मीन्स यह इंट्रा स्टेट हुआ, तो इस सौदे पर राज को cgst और sgst दोनों छह छह परसेंट देना पड़ेगा। तो किस तरीके से मैनुअल देखिए कैसे करेंगे। पार्टिकुलर्स में देखिए गुड्स से कुछ खरीदा एक लाख एक लाख का, तो C G S T at the rate six percent छह हजार रुपये हो गया, sgst सिक्स परसेंट छह हजार रुपये हो गया। टोटल मतलब उसे जो देना एक लाख का खरीदा तो टोटल एक लाख बारह हजार रुपए उसे पेड करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। और चलिए इस दूसरे एग्जाम समझते हैं। मान लीजिए वही एग्जाम्पल है, सिर्फ यहाँ पर ये उत्तर, सिर्फ यहाँ पर हिमाचल प्रदेश मतलब स्टेट यहाँ चेंज किया गया है, जो ये शिमला है वो आपका ये, चलिए पूरा एक बार पढ़ते हैं। मान लीजिएगा राज प्रयागराज उत्तर प्रदेश का रहने वाला है, उसने शिमला यानी हिमाचल प्रदेश में किसी थोक की दुकान से एक लाख रुपए का माल मंगवाया। मान लीजिए उसमें बारह परसेंट gst लगता है जो कि होता है बारह बारह हजार रुपए। चूंकि माल हिमाचल प्रदेश से खरीदा जा रहा है और उत्तर प्रदेश से बेचा जा रहा है, मीन्स ये इंटर स्टेट हुआ, तो इस सौदे पर राज को सिर्फ igst बारह परसेंट देना पड़ेगा। मतलब राज ने जो शिमला से यानी हिमाचल प्रदेश से एक लाख रुपए का माल मंगवाया है तो क्योंकि स्टेट चेंज हुआ है तो इंटर स्टेट हुआ, मतलब I G S T राज को यहाँ पर देना पड़ेगा। तो देखिए बारह परसेंट तो एक लाख रुपए का माल हुआ और बारह परसेंट बारह हजार बारह परसेंट के हिसाब से बारह हजार इसका आपका I G S T हुआ, तो टोटल एक लाख बारह एक लाख बारह हजार रुपए देना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।